तो भाई कल एस के बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास ये मैसेजेस आया है। क्या इस मैसेज का मतलब है, क्यों भेजा गया है, टेंशन मत लो, सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा, पैनिक क्रिएट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। भाई कल वीडियो मैं इसलिए नहीं बना पाया क्योंकि मैं बाहर गया हुआ था फैमिली टाइम स्पेंड करने हुए, आज आया हूँ तो आज वीडियो बना रहा हूँ। इस चीज़ के लिए मैं आप लोगों से माफ़ी मांगना चाहूँगा, ठीक है। अब देखो भाई इस चीज़ का मतलब क्या है। सबसे पहले भाई ये जो मैसेज है ये फ़िफ्थ सेमेस्टर में जो करंटली स्टूडेंट्स हैं उनके पास आया है, और जो बच्चे अपने सिक्स सेमेस्टर तक का एग्ज़ाम दे चुके हैं उन बच्चों के पास भी ये मैसेज आया है, ठीक है। तो पहले मैं सिक्स सेमेस्टर वालों को क्लियर कर देता हूँ। भाई जिन बच्चों ने अपने सिक्स सेमेस्टर तक के एग्ज़ाम दे चुके हैं उनके पास ये मैसेज क्यों आया? तो भाई उनके पास ये मैसेज इसलिए आया है क्योंकि जो बच्चों ने सिक्स सेमेस्टर के एग्ज़ाम वगैरह दे चुके हैं अपने, अगर उनका फ़िफ्थ सेमेस्टर में या सिक्स सेमेस्टर में कोई ई आर का केस है, यानी कि उन्हें बैक का केस है, फेल कर दिया गया था किसी सब्जेक्ट में या फेल हो गए थे, तो उसके लिए भाई आप लोगों को दोबारा एग्ज़ाम देना पड़ेगा। एग्ज़ाम दोबारा देने के लिए आप लोगों को रजिस्ट्रेशन भी दोबारा कराना पड़ेगा उसी सब्जेक्ट के लिए। तो भाई आप लोगों को इस वजह से ही ये मैसेज भेजा गया है कि आप लोगों को भी रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। आप लोगों के रजिस्ट्रेशन जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं बैक एग्ज़ाम के, यानी कि ईयर वाले एग्ज़ाम के आप लोगों के, फिर चाहे आप लोगों का वो फ़िफ्थ सेमेस्टर का क्यों ना हो या आप लोगों का सिक्स सेमेस्टर का क्यों ना हो, ठीक है। अब यहाँ पे भाई आपको लिखा हुआ मिल जाएगा सिर्फ फ़िफ्थ सेमेस्टर, ठीक है ना। तो फ़िफ्थ सेमेस्टर से मतलब इन लोगों का ये नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ आप लोगों का फ़िफ्थ सेमेस्टर का ही बैक का एग्ज़ाम के लिए करना है, नहीं, अगर आपका सिक्स्थ का भी है बैक का एग्ज़ाम तब भी आप लोगों को ये फॉर्म जो है फिलअप करना पड़ेगा। और ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप लोगों को पूरा फ़िफ्थ सेमेस्टर दोबारा से देना पड़ेगा या पूरा सिक्स सेमेस्टर आप लोगों को दोबारा से देना पड़ेगा, ऐसी बात बिल्कुल भी नहीं है। सिर्फ आप लोगों को वही एग्ज़ाम देना जिसमें आप लोगों की बैक आई थी, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन भाई जाके कर लीजिएगा, आप लोगों के स्टूडेंट डैशबोर्ड में उसका लिंक आ गया होगा, आप जाके उसे कर लीजिएगा रजिस्ट्रेशन, ठीक है ना। बस आप लोगों को सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है और पेमेंट करनी है, that's it, ठीक है। बात करते हैं भाई फ़िफ्थ सेमेस्टर में जो बच्चे इस टाइम करंटली हैं, जो बच्चे अभी नए नए फ़िफ्थ सेमेस्टर में आए हैं और उनके दिसंबर में एग्ज़ाम हैं, तो भाई उन लोगों को ये मैसेज क्यों गया करा गया? तो भाई उन लोगों को ये भी मैसेज ये इस वजह से किया गया है ताकि इन्फॉर्म कर सके भाई एस ओ एल आप लोगों को कि आप लोगों का एग्जामिनेशन फॉर्म यानी कि वही एडमिशन फॉर्म या सब्जेक्ट वाला फॉर्म जिसे आप कहते हो वो निकल चुका है और आप इसे भर सको, ठीक है ना। इस वजह से मैसेज किया गया है। इसके अलावा और कोई पैनिक क्रिएट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लास्ट डेट जो है भाई इसकी आप लोगों की यहाँ पे नोटिफाई कर दी है, अट्ठारह भाई नवंबर आपके लोगों की लास्ट डेट है, ठीक है। अब भाई यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिन लोगों का फॉर एग्जांपल फोर्थ सेमेस्टर का पॉलिटिकल साइंस का भाई रिजल्ट नहीं आया, तो वो बच्चे ऐसे में क्या करें? उनके पास तो भाई ना फोर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट आया, साथ ही साथ ना भाई उन लोगों के सेमेस्टर के एडमिशन स्टार्ट हुए। तो इन लोगों को भाई पैनिक क्रिएट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, टेंशन मत लो। आप लोगों का रिजल्ट भी लेट आएगा तो भाई आप लोगों के एडमिशन भी लेट स्टार्ट होंगे और लास्ट डेट भी एडमिशन की वो भी एक्सटेंड करी जाएगी आप लोगों के लिए। तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये सब एस ओ एल का प्रोसीजर है, आप लोग इस सब चीज़ों से वाकिफ़ हो, ठीक है। टेंशन मतलब बहुत जल्दी जब भी ऑफिशियल अपडेट आएगी इन्फॉर्म ज़रूर करूँगा, ठीक है। बाकी भाई इसमें कुछ ऐसा कुछ खास नहीं है। बाकी भाई और एक और चीज़ बता दूँ, अब लोग आप फॉर्म जो है अपना फिलअप कर सकते हैं, क्योंकि भाई अब फॉर्म जो है वो ठीक होने लग गए हैं, ऑलमोस्ट सब कुछ ठीक हो गया है फॉर्म में। तो अब जिसने भी भाई फॉर्म नहीं भरा हो अपना, तो अपना एग्जामिनेशन फॉर्म जो है वो भर लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो भाई अपने सेकंड फेज़ के रिज़ल्ट के चक्कर में बैठे हुए हैं, ठीक है ना। सेकंड फेज़ या आप लोगों ने मार्च में दिया था या भाई आप लोगों ने अगस्त में दिया था सेकंड फेज़, तो भाई अगर आप लोगों का सेकंड फेज़ का रिज़ल्ट अभी तक तो नहीं आया है, तो नहीं आया तो भाई आप लोग प्लीज़ पेशेंस बना के रखो, अभी आप लोगों को जो है ये फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और भाई एस एल ऑफिस डिपार्टमेंट में जाके जल्द से जल्द कांटेक्ट करने की कोशिश कीजिए, वहाँ पे उनसे पूछिए कि कब आएगा, कब आएगा, कैसे कैसे रिज़ल्ट जो है कब तक निकालेंगे और हम अपना एडमिशन वगैरह जो है वो कब तक करेंगे, ठीक है। यहाँ पे भाई बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिन लोगों का ए बी का केस है, ठीक है, वो और अपना भाई सॉल्यूशन निकालने गए भी थे एस एल ऑफिस और अभी तक उनका ए बी वाला सॉल्यूशन जो है वो नहीं हुआ है रिज़ल्ट में। तो भाई इस चीज़ का भी साफ सीधा सॉल्यूशन है, आप अभी पेशेंस बना के रखो, अभी फॉर्म मत भरना। अट्ठारह तारीख तक कम से कम भाई एक दो दिन, अट्ठारह तारीख से एक दो दिन पहले तक वेट करो, अगर होता है तो ठीक ठीक है, अदरवाइज़ भाई आप लोग फॉर्म जो है वो फिलअप कर दीजिएगा। I hope कि आप लोगों को ऑलमोस्ट सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर फिर भी माइंड में भाई कोई डाउट रहता है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में बताना, मैं उसके ऊपर भी वीडियोस बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।